अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेनली ये वीडियो एक चाइनीज़ कॉइन के के ऊपर होगी जिसको तकरीबन हर इन्फ्लुएंसर रिकमेंड कर रहा है। उसके अलावा पॉलीगन मैटिक में इतना क्रैश क्यों आया, क्या उसकी नेगेटिव न्यूज़ थी, और रिसेंटली Binance के हवाले से एक फड जो आप ट्विटर पे एक हर ट्रेंड देख चल चलता हुआ देख रहे होगे, उसके पीछे क्या रीजंस हैं, क्या हुआ है। बेसिकली Binance से स्टार्ट करते हैं। तो आपने देखा होगा कि Bitcoin Crash हुआ एकदम से दो घंटे पहले और सीधा तेईस हज़ार पाँच सौ डॉलर पर गया और उसके बाद वापस से पंप होकर चौबीस हज़ार दो सौ डॉलर तक गया और फिलहाल Bitcoin तेईस हज़ार नौ सौ डॉलर पर ट्रेड हो रहा है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ तो ये कि हुआ इस वजह से है कि ऑस्ट्रेलिया में जो Binance Australia के जो यूज़र्स थे, यानी ऑस्ट्रेलिया के जो यूज़र्स थे Binance के, उनकी जो फ्यूचर पोजीशंस थी, ऑस्ट्रेलिया के जितने भी यूज़र्स थे, जितनी भी फ्यूचर ट्रेड्स ऑस्ट्रेलिया के यूज़र्स की ओपन थी, वो ऑटोमेटिकली क्लोज होगी, चाहे किसी की प्रॉफिट में थी चाहे किसी की लॉस में थी। इवन यहाँ तक बताया जाए कि वो सारे लिक्विडेट हो गए। अब उस पर ये टेक्निकल एरर की वजह से ये चीज़ हुई है और उस पर Binance ने क्लैरिफिकेशन दे दी है कि वो इसको कंपनसेट करेंगे, यानी जितने भी यूज़र्स के साथ ये चीज़ हुई है उनको वो कंपनसेट करेंगे। उसकी वजह से आपको एक शार्प डंप देखने को मिला था और उसके बाद Bitcoin वापस से स्टेबल हुआ था। लेकिन अभी Bitcoin काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है, ठीक है। कभी वो पंप हो रहा है तीन सौ चार सौ डॉलर, कभी डाउन जा रहा है, ठीक है। तो काफ़ी सारी आल्ट की पोजीशंस भी बन रही है, मैं आपको बताता हूँ, बहुत एक एक सिग्नल भी आपको बताऊंगा, एक अच्छा सिग्नल। उसके अलावा अब बात करते हैं सबसे पहले कॉइन पे। जो कॉइन रिसेंटली मैंने आप लोगों के साथ एक चाइनीज़ कॉइन्स की एक लिस्ट सबसे पहले शेयर कर दी थी और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे लोग वीडियोस बनाएंगे और आपको लिस्ट बस इस तरह बताते जाएंगे, पाँच कॉइन्स दस कॉइन्स, आपको एक थोक के हिसाब से ना बेशुमार कॉइन बता देंगे और उसके पीछे उनको कोई पता नहीं होगा बहुत सारे लोगों को कि उसके फंडामेंटल्स क्या होते हैं। अगर उनको पता भी हो तो वो आपके साथ शेयर ही नहीं करते कि इसके फंडामेंटल्स क्या है, हमने आपके साथ ये कॉइन क्यों शेयर किया, किस वजह से। तो मैंने दो कॉइन्स तो किए थे, वो तो उनको ये टैग, इस टैग की जरूरत ही नहीं है कि वो चाइनीज़ कॉइन है, ठीक है। मतलब ये चाइना चाइना वाला जो ट्रेंड आया ना एकदम से चाइनीज़ कॉइन का, उनको इस चीज़ की जरूरत ही नहीं थी। वो इस ट्रेंड से पहले भी वो कॉइन फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन थे, एक डॉट था एक फाइल कॉइन था, ठीक है। और डॉट तो खैर मैं आपको ऑलरेडी भी शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ। फाइल कॉइन मेरे डॉट अल्ट कॉइन की लिस्ट में इस वजह से आया था कि कॉइन ब्यूरो, कॉइन ब्यूरो आप यूट्यूब पे सर्च करो तो एक यूट्यूबर है, मिलियंस के हिसाब से उसके सब्सक्राइबर हैं, एक अमेरिकन यूट्यूबर है और वो बेसिकली एक इन्वेस्टिगेटर है, एक जर्नलिस्ट टाइप समझ लो कि एक, एक चैनल है और वो रेयरली कोई किसी आल्ट कॉइन के बारे में वो रिकमेंड करता है किसी आल्ट कॉइन को, वो मतलब कॉइन्स वो शेयर ही नहीं करता, आल्ट कॉइन्स वो रिकमेंड ही नहीं करता उस तरह से, ठीक है। और वो एक पॉडकास्ट में था और उसमें उसने फाइल कॉइन का भी जिक्र किया था, इस वजह से एक ये भी एक रीज़न बन जाता था कि फाइल कॉइन की पे एक डबल कंफर्मेशन आपको हो जाती है। तो इस वजह से मैंने फाइल कॉइन भी आपको उनके साथ शेयर कर दिया था। मैं जल्दी से न्यूज़ को कवर करता हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो। एफ ओ एम सी के मिनट्स कल नाइट में आने थे, जिसकी वजह से मार्केट कल कल मार्केट किस वजह से प्रेशर में थी, एफ ओ एम सी के मिनट्स की वजह से। मार्च में एफ ओ एम सी की मीटिंग होनी है और उसके इंटरेस्ट रेट डिसाइड होना है, जैसे हर एफ ओ एम सी की मीटिंग में होता है। और लास्ट जो मीटिंग हुई थी उसमें 25 बेसिस पॉइंट्स हुए थे। अब जो मार्च में मीटिंग हो, हो, हो रही है उस हो, होगी उसके बारे में कहा जा रहा है कि वो कहा जा रहा था कि 50 बेसिस पॉइंट्स आएंगे जो कि नेगेटिव है, ठीक है। अगर और कल जो मीटिंग हुई है एफ की एफ ओ एम सी की कमेटी मेंबर्स की, मोस्टली ऑल आप ये न्यूज़ पढ़ सकते हो, almost all Fed official supported a 25 basis hike with a few in a favour of 50 basis, यानी कुछ कमेटी मेंबर्स थे उन्होंने फिफ्टी बेसिस का कहा है, बाकी मोस्टली ने 25 बेसिस पॉइंट का रिकमेंड किया। बेसिस पॉइंट्स होते हैं कि परसेंटेज होती है zero point two five percent को 25 बेसिस बी बी पी एस कहते हैं, ठीक है। मैटिक के बारे में बैड न्यूज़ ये है कि मैटिक की कल कल की डेट में मैटिक की जो ब्लॉकचेन है उसमें एक आउटेज आया। आउटेज जैसे सोलाना की ब्लॉक में ब्लॉकचेन में आउटेज आते रहे, एक नेगेटिव चीज़ होती है कि ब्लॉकचेन डाउन हो जाए, ठीक है, कुछ देर के लिए। तो वन एंड हाफ आवर के लिए ब्लॉकचेन पॉलीगॉन की डाउन हो गई थी, जिसकी वजह से पॉलीगॉन में आपने एक क्रैश देखा, वन पॉइंट फिफ्टी डॉलर से क्रैश होकर तकरीबन वन पॉइंट थर्टी डॉलर तक गया मैटिक। और एक चीज़ मैं आपको ये भी बता दूं कि मैंने आपको एडवांस में एक सिग्नल भी बताया हुआ था, ऐसा नहीं था कि मुझे इस न्यूज़ का पता था, वैसे मैंने आपको बताया था कि मैटिक की जो सपोर्ट बन रही है ना वो वन पॉइंट थर्टी डॉलर पे बन रही है, और वहाँ पे आप अगर एंटर होगे ना, लिमिट लगा के रखोगे और यहाँ तक आएगा, और उसके बाद जब बाउंस बैक होगा तो तकरीबन वन पॉइंट फोर्टी डॉलर पे आपको विद इन फ्यू आवर्स आपको वो वन पॉइंट फोर्टी डॉलर तक चला जाएगा और आपको दस सेंट की एक ट्रेड मिल जाएगी मैटिक पे। और एक्जैक्टली ऐसा हुआ है, इवन मैटिक one point two three dollar तक भी गया है। मैटिक के हवाले से सेकंड बैड न्यूज़ ये है कि मैटिक जो पॉलीगॉन जो ये कंपनी है, इन्होंने ले ऑफ किया है स्टाफ जो है ना, ट्वेंटी परसेंट स्टाफ को ले ऑफ किया है, यानी फायर किया है। मतलब इसकी मैं एग्जांपल आपको इस तरह से दूंगा कि एक बिल्डिंग तामीर हो रही है, उसको हंड्रेड जो तकरीबन सौ के करीब मजदूर जो है ना उसको, उसको बिल्डअप कर रहे हैं, ठीक है, आर्किटेक्ट वगैरह, ठीक है, लेकिन उसमें से ट्वेंटी जो है ना उनको ले ऑफ कर दिया जाता है, यानी उनको हटा दिया जाता है काम से, और बाकी रह जाते हैं एटी। अब हंड्रेड के मुकाबले में जो एटी काम कर रहे होंगे ना, उनकी स्पीड ज़ाहिर सी बात है स्लो डाउन हो जाएगी, तो जो डेवलपमेंट हो रही होगी, जो तामीर, तामीर हो रही होगी बिल्डिंग, उसको तामीर करने में ज़्यादा वक्त लगेगा। इसी तरह ब्लॉकचेन की जो डेवलपमेंट है, पॉलीगॉन ब्लॉकचेन जो है, पॉलीगॉन नेटवर्क जो है, इसकी डेवलपमेंट में जो लोग लगे हुए थे उनमें से ट्वेंटी परसेंट स्टाफ को अगर ले ऑफ किया गया, फायर ऑफ किया गया, तो इसका मतलब ये कि उस, उस, उसमें जो डेवलपमेंट की का काम है उसमें एक स्लो ग्रोथ, उसकी जो ग्रोथ है वो स्लो हो जाएगी, ठीक है। लेकिन इसमें यह भी कहा जाता है कि शायद उन्होंने एक बजट, बजट अपना बनाने के लिए, मजीद पार्टनरशिप्स करने के लिए शायद उन्होंने स्टाफ को, एक्स्ट्रा स्टाफ को ले ऑफ किया हो, या अपना बजट एक क्रिएट करने के लिए ताकि वो मजीद पार्टनरशिप्स कर सकें, ये भी हो सकता है। crypto की टोटल मार्केट कैप आज की डेट में one point ten percent ten trillion है और तकरीबन एक तीन परसेंट का इसमें इजाफा हुआ है। लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में तकरीबन इसमें तीन परसेंट का इजाफा हुआ है, क्योंकि अगर कल की डेट में आप देखो तो ये one point zero eight trillion तक आ चुकी थी, ठीक है। जिस कॉइन की हमने करनी है डिस्कशन वो है सी सी एफ एक्स, ठीक है। सी एफ एक्स एक ऐसा कॉइन है कि Chinese coin की लिस्ट में आपको दूसरे तीसरे नंबर पे, बल्कि इवन बहुत सारे लोग पहले नंबर पे इसको आपको यही बताते हैं सी एफ एक्स कॉइन, और इसको कॉन्फ्लेक्स भी कहा जाता है। रैंकिंग में ये कॉइन, अगर रैंकिंग के हवाले से बात करें तो रैंकिंग के हिसाब से ये तकरीबन सेवेंटी नाइन नंबर पे ये कॉइन आता है। इसके अगर फंडामेंटल्स देखें तो ये प्रूफ ऑफ वर्क पे बना हुआ कॉइन है। प्रूफ ऑफ वर्क पे बहुत थोड़े कॉइन्स ऐसे हैं जो प्रूफ ऑफ वर्क के मैकेनिज्म पे हैं, ठीक है। और इंडस्ट्री से अगर इसकी देखें तो web three research payments, payment का जो वर्ड है, टैग वर्ड है, इसको याद रखना, मैं आपको समझाता हूँ पेमेंट का मतलब क्या है। बाकी माइनेबल, यानी इस कॉइन को आप माइन कर सकते हो। Hybrid proof of work and proof of stake, ये प्रूफ ऑफ वर्क और प्रूफ ऑफ स्टेक दोनों को, दोनों के हिसाब से ये सपोर्टिव है ये कॉइन। इस कॉइन की अपनी ब्लॉकचेन भी है, ठीक है, ये भी एक पॉजिटिव चीज़ है इस कॉइन में। सप्लाई के हवाले से अगर बात करें तो सप्लाई इस कॉइन की ज़्यादा है, ठीक है। ये मैं आ, मतलब इसकी तकरीबन पाँच अरब दो सौ अठहत्तर करोड़ के करीब इसकी सप्लाई है। इसी तरह अगर सर्कुलेटिंग सप्लाई देखें जो मार्केट में आ चुकी है वो दो अरब नब्बे करोड़ के करीब इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई है। इसको किस रेंज में इस कॉइन को बाई करना चाहिए, कुछ चीज़ें और मैं आपको समझाता हूँ। पेमेंट्स वाला जो टैग वर्ड मैंने आपको बताया था उसका मतलब क्या है। ट्विटर पे जैसे डॉज कॉइन, डॉज कॉइन एक पेमेंट वाला कॉइन है, ठीक है, उसको एज अ पेमेंट मेथड के तौर पर ट्विटर पे इलोन मस्क ला सकते हैं, ठीक है। अब चाइना बेसिकली कॉन्फ्लेक्स में आपको एक वर्ड समझा देता हूँ ताकि आपकी इसकी जो है ना मुकम्मल फिलोसफी समझ आए। कॉन्फ्लेक्स बेसिकली क्या है, कॉन्फ्लेक्स चाइना का इंस्टाग्राम है, ठीक है। चाइना का इंस्टाग्राम का जो नाम है ना वो कॉन्फ्लेक्स है, और ये कॉन्फ्लेक्स बेस्ड, कॉन्फ्लेक्स के नाम पे समझ लो एक तरह का कॉइन बना हुआ है।
चाइना में जो यूट्यूब हम यूज़ करते हैं वो चाइना वो चाइनीज़ वो यूज़ नहीं करते, उनकी अलग से यूट्यूब है, उनका इंस्टाग्राम अलग से है, उनका ट्विटर हर चीज़ अलग से है, ठीक है। और अब चाइना जो है ना, मतलब इस कॉइन को, मतलब ये कॉइन चाइना का जो इंस्टाग्राम है उस पर C F X coin as a payment method आ सकता है, जैसे ट्विटर पे Doge coin as a payment method आ सकता है। समझ रहे हो बात को? डॉज कॉइन, ट्विटर भी एक नेटवर्क है ना, सोशल नेटवर्क है। अब डॉज कॉइन ट्विटर एलॉन मस्क है और डॉज कॉइन की करेंसी को भी वो सपोर्ट करता है, तो एक टाइम पे आके शायद डॉज कॉइन को एज अ पेमेंट मेथड वो ट्विटर पे ले आए, ठीक है। इस कॉइन के हवाले से एक जो मुझे नेगेटिव चीज़ लगी है वो ये है कि इसकी ट्विटर पे कम्युनिटी बहुत कम है, एक तो ये चीज़। दूसरी एक बात मेरे माइंड में और भी है, वो मैं आपको इन्वेस्टिगेट करके इसके हवाले से बताऊंगा, फिर हम मजीद इसमें इस कॉइन को समझ सकते हैं कि जो चाइनीज़, अब जैसे चाइनीज़ सोशल नेटवर्क्स हैं, अब चाइना का जो इंस्टाग्राम है कॉन्फ्लेक्स, अब देखने की बात है जो ये सी एफ एक्स जो कॉइन है इसकी चाइनीज़, चाइना का जो इंस्टाग्राम है कॉन्फ्लेक्स, वहाँ पे इसकी, इसका जो पेज है ऑफिशियल, इसका हैंडल है, सोशल हैंडल है, वहाँ पे उसके कितने फॉलोअर्स हैं, तो वहाँ पे कितनी ऑडियंस है, तो उस वहाँ पे जितनी ऑडियंस होगी उससे हमें एग्जैक्ट आइडिया हो जाएगा इस मार्केट का, ठीक है, इसकी पॉपुलैरिटी का, इसकी ऑडियंस का, ठीक है। इसकी अगर टोटल मार्केट कैप अगर देखो, यानी ऑल टाइम हाई जो मार्केट कैप इसकी थी वन पॉइंट टेन बिलियन के अराउंड थी, ठीक है, ये देख रहे हो वन पॉइंट टेन बिलियन के अराउंड बनती थी। और करंट इसकी मार्केट कैप जो है वो आप देख सकते हो, इस साल इसने इस तरह का हाई लगाया एक, यानी ये इसकी करंट जो चल रही है वो ये चल रही है। तो अब ये इस वक्त सात सौ मिलियन के करीब इसकी जो है ना मार्केट कैप है। ये कॉइन अभी चल रहा है तकरीबन तीस सेंट के अराउंड। ये डबल तब होगा जब इसकी मार्केट कैप जो है ना, फॉर एग्जांपल अभी सात सौ मिलियन है ना, तो चौदह सौ मिलियन इसकी जब टोटल मार्केट कैप होगी ना, तो ये कॉइन अपनी वैल्यू का इसका डबल उस वक्त होगा, ठीक है। तो जो लोग कह रहे होते हैं ना ten X, fifty X, hundred X, तो आप उस कॉइन जैसे डॉज कॉइन के बारे में या मुख्तलिफ कॉइन्स के बारे में कहते हैं कि हज़ार एक्स हो जाएगा, बहुत सारे और आल्ट कॉइन्स के बारे में कहते हैं, तो आप ये चीज़ देखा करो कि उसकी अभी कितनी मार्केट कैप है और उसमें कितनी मार्केट कैप, कितना वॉल्यूम मार्केट, उसमें सरमाया कितना और है, तो वो हंड्रेड एक्स होगा या हज़ार एक्स होगा, ठीक है। ये चीज़ आप देखा करो। इसको जल्दी से समराइज कर रहा हूँ, उसके बाद आपको बताऊंगा कि मार्केट Bitcoin की आज रात कहाँ तक जा सकती है, ठीक है। और एक और डॉट कॉइन है, एक कॉइन है, ठीक है, डॉट कॉइन, उस पर हमने कैसे एंट्री आज बनानी है वो मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, इसको, इस कॉइन का ये है कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, मेरे पास अगर पाँच हज़ार डॉलर हो ना, तो मैं इस कॉइन में चार सौ डॉलर से ज़्यादा कभी भी ना लगाऊँ। समझ रहे हो बात को? आप समझ रहे हो कि मैं इस कॉइन को कितनी अहमियत दे रहा हूँ, तो आप इस चीज़ को समझो, तो आप भी, आप भी अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो। यानी मैं आपको समझा रहा हूँ कि अगर मेरे पास टोटल पाँच हज़ार डॉलर हो, मेरा पोर्टफोलियो पाँच हज़ार डॉलर का हो, तो इस कॉइन में मैं चार सौ डॉलर से ज़्यादा ना लगाऊँ, ठीक है। और मैं ये नहीं कह रहा कि कॉइन अच्छा नहीं है, और मैं ये भी नहीं कह रहा कि कॉइन बुरा है बहुत ज़्यादा, ठीक है। आप समझो बात को कि बैलेंस रहना पड़ता है, समझना पड़ता है कि किसी चीज़, किस चीज़ की कितनी वर्थ है। जैसे शिबा इनु के बारे में मैं ये कहता हूँ कि उस पर चालीस से पचास डॉलर से ज़्यादा का कॉइन नहीं है, उसकी इतनी वर्थ नहीं है कि उस, उसमें आप चालीस से पचास, चालीस पचास डॉलर से ज़्यादा लगाओ। और इसमें आपने एंटर कैसे होना है, ठीक है। आप ये अपनी, अपनी जो बकेट है ना, आपकी जो बास्केट है, उसमें आप इसको रखो, इस कॉइन को, और नज़र में रखो, इस पर नज़र रखो और अपना माइंड इस पर बनाओ, और जब मौका मिले अच्छा तो आप इसमें एंटर हो जाओ तो आपको फायदा होगा। जून फर्स्ट को, जून फर्स्ट को बेसिकली ये क्यों हो रहा है चाइनीज़ कॉइन में, क्यों चाइनीज बेसिकली बहुत बुलिश न्यूज़ है, मतलब हांगकांग को वो लीगल, crypto को लीगल करने का वो फ्रेमवर्क उन्होंने दिया है कि चाइना ने, और हांगकांग में crypto की buying and selling retail trader के लिए ट्रेडिंग वगैरह सब कुछ, ये सब कुछ लीगल हो जाएगा, यानी हर कोई कर सकता है, ओपन, किसी, किसी को कोई, किसी पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी, क्योंकि अभी तो वीपीएन वगैरह इस तरह से की चीज़ों से करते हैं, लेकिन उस वक्त कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी। फर्स्ट जून से मैं ये समझता हूँ कि फर्स्ट जून को ये कॉइन इसकी वैल्यू जीरो पॉइंट सिक्सटी डॉलर हो सकती है, यानी ये अपनी वैल्यू का डबल इसका हो चुका होगा फर्स्ट जून तक। और ये उस सूरत में एक उसमें एक कंडीशन भी है कि Bitcoin में कोई बहुत बड़ा क्रैश या बहुत ऐसा कोई डिजास्टर ना स्टार्ट हो जाए, दुनिया की जो फाइनेंशियल मार्केट्स हैं उनमें कोई बहुत ही बड़ा कोई डिजास्टर ना हो चुका हो इस दौरान, अगर वो हो जाता है तो फिर तो आप इसको फॉर एग्जांपल मे बी ये कॉइन इजीली आपको दिखेगा दस सेंट पे, ठीक है, आठ सेंट पे, अगर कोई बहुत बड़ा डिजास्टर आ जाता है। यानी मैं आपको एक समझा देता हूँ, इथीरियम जो है ना उसकी फोर्टी बिलियन डॉलर की अनस्टेकिंग हो रही है, ठीक है। अब फोर्टी बिलियन डॉलर में से अगर फॉर एग्जांपल तीस बिलियन डॉलर हो जाए, सेल हो जाए, तो इतना बड़ा डिजास्टर होगा कि Bitcoin की प्राइस पंद्रह हज़ार डॉलर से भी आप नीचे देखोगे। अगर फोर्टी बिलियन डॉलर के इथीरियम सेल हो जाते हैं ना, मतलब उसमें से तीस बिलियन डॉलर भी सेल हो जाते हैं, इवन बीस बिलियन डॉलर भी सेल हो जाते हैं, तो Bitcoin की प्राइस आप इजीली पंद्रह डॉलर, पंद्रह हज़ार डॉलर से नीचे देखोगे। तो ऐसे में ये वाला जो कॉइन होगा इसकी प्राइस आप दस सेंट के करीब देखोगे। मैं इस, इसको कहते हैं डिजास्टर। अगर इस तरह का कोई बड़ा डिजास्टर ना आया तो जून फर्स्ट तक ये कॉइन अपनी वैल्यू का डबल इसका हो सकता है। आगे भी आप सुन लें, अगर लेट्स सपोज आपका टोटल प्लान हो कि आपने, जैसे मेरा टोटल प्लान इस कॉइन पे जो मैं, मैंने आपको एक एज्यूम करके बताया कि मेरे पास अगर पाँच हज़ार डॉलर हो तो मैं चार सौ डॉलर लगाऊंगा, लेकिन वो भी इस तरह नहीं लगाऊंगा कि जो इसकी करंट प्राइस चल रही है इसी पे मैंने चार सौ डॉलर एक दफा लगा दिया, नहीं। अब मैं आपको समझाता हूँ, लेट्स सपोज कि अगर आपके पास टोटल बजट इस कॉइन के लिए आप अपने माइंड में डिसाइड करोगे यार इस कॉइन के मैं सौ डॉलर की ये कॉइन बाय करना है, ठीक है। अब वो करने कैसे हैं वो मैं आपको समझा देता हूँ। वो इस तरह से करना है कि, अ, आपने जीरो पॉइंट पच्चीस डॉलर से नी-, नीचे, ठीक है, जीरो पॉइंट पच्चीस डॉलर से नीचे पहले दस डॉलर की एंट्री बनानी है, वो आप इन दिनों बना सकते हो, ठीक है, इन दिनों। ये मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ। आगे आपका कितना पोर्टफोलियो है, आपकी जेब कितनी आपको इजाज़त देती है, अपने पोर्टफोलियो को कैसे आप मैनेज करते हो, वो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट आपको आना चाहिए, उस हिसाब से आप डिसाइड करते हो। फिर जब ये बीस सेंट से नीचे चला जाता है ना, मार्केट्स में कोई बड़ा डिजास्टर आने के कोई चांसेस नहीं है। जैसे अभी चांसेस हैं किस चीज़ के कि इथेरियम मार्च का मंथ जो है ना ये बहुत ज़्यादा क्रूशल है। उसमें दो चीज़ें, एक तो एफ ओ एम सी की जो मीटिंग होगी उसमें जो इंटरेस्ट रेट है ना फिफ्टी बेसिस पॉइंट आने के चांसेस हैं। स्टिल कमेटी मेंबर्स ने जो बोला है ना कि हम पच्चीस के पे फिलहाल हम डिसाइड करें कि पच्चीस होगा, लेकिन पच्चीस नहीं, मुझे लगता है कि पचास बेसिस पॉइंट्स आएंगे। अगर आता है तो एक तो वो होगा, एक नेगेटिव होगा, एक बड़ी नेगेटिव न्यूज़ होगी। अ, दूसरी, दूसरी के मार्च में जो है ना इथीरियम अनस्टेक जो होंगे ना वो सबसे मार्च में सबसे बड़ा जो एक हलचल होगी ना मार्केट में वो उस वक्त होगी जब इथीरियम अनस्टेक होंगे। वो दो साल से स्टेकिंग पे और वो टोटल उसकी वर्थ बनती है फोर्टी टू बिलियन डॉलर या forty billion dollar to be on safer side up करो। फोर्टी बिलियन डॉलर में से अगर बीस बिलियन डॉलर, मैं कहता हूँ दस बिलियन डॉलर भी सेल हुए ना तो आपको नजर आएगा कि मार्केट में इतना बड़ा डंप आएगा कि आप खुद देखोगे। तो अच्छा, मैंने आप एक और चीज़ भी डिसाइड किया, देखो यार कॉइन को समझाने में बहुत मुश्किल लगती है किसी को। अब मैं ये ये एक फाइनेंशियल कंटेंट है यार, उसमें फिर आप बहुत सोच समझ के बोलते हो, उसमें ये नहीं कि आप एकदम से बस कह दो ये भी बाय करो, ये भी बाय करो, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, ऐसा नहीं होता, कुछ भी अच्छा नहीं होता। ये कॉइन भी अच्छा नहीं है, मैंने बहुत सारी इसमें भी फ्लॉज देखे हैं। एक और आपको बताता हूँ, एक बात आपको समझनी होगी कि मार्केट्स में ना, crypto की मार्केट्स में ट्रेंड्स आते हैं, ठीक है, ट्रेंड्स, मुख्तलिफ चीज़ों के आप ट्रेंड्स देखते हो, वेब थ्री के, मेटावर्स के, एन एफ टीज़ के, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के। आप खुद नोट करो कि पिछले दिनों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ट्रेंड था ना, आप बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सुनते थे। अब वो आप, आप, आपने नोट किया होगा कि वो आहिस्ता आहिस्ता स्लो डाउन होना शुरू हो गया। आप इतनी, इतनी वीडियोस नहीं देखते यूट्यूब पे, इतनी आप डिस्कशंस नहीं देखते कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रही हूँ। वो एक ट्रेंड था, वो ट्रेंड थोड़ा सा स्लो डाउन हो गया और इसी तरह हर ट्रेंड स्लो डाउन हो जाता है। इसका फिलहाल Chinese coin का एक ट्रेंड है, ठीक है। अब मे बी आप खुद देखो यार कि ये इसकी लास्ट सात आठ दस दिन के अंदर इसके इसमें एक हाइप आई है। अब जो इनसाइडर ट्रेडर होते हैं ना उनको पता होता है इन चीज़ों का, हमें नहीं पता होता, हम जैसे लोगों को नहीं पता होता। जो इनसाइडर ट्रेडर होते हैं उनको इस चीज़ का इल्म होता है कि ये चीज़ होने वाली है, तो एडवांस में वो चीज़ इनसाइडर ट्रेडर जो होते हैं वो ट्रेडिंग करते हैं और मार्केट्स ऑलरेडी पंप हो चुकी होती हैं। आप देखो one two three four five six seven eight nine, यानी लास्ट नाइन नौ दिन के अंदर ये सारी इसकी मार्केट यहाँ से कितनी ऊपर गई है, ठीक है। यार आप खुद अंदाज़ा लगाओ कि ये कॉइन चार सेंट से छत्तीस सेंट पे चला गया दस दिन के अंदर। अब आप यहाँ के, यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल अट्ठाईस सेंट पे इसको बाय कर लो, तो अगर ये पंद्रह सेंट पे भी वापस चला जाता है, यहाँ से यहाँ तक भी गिरता है, तो आपका कितना बुरा हशर हो सकता है। लिहाजा to be on safer side पहली एंट्री आपकी इसकी जो एक छोटी सी एंट्री होगी, ताकि आप एक जो होता है ना फोमो होता है कि फोमो को थोड़ा सा कंट्रोल करने के लिए कि फिर आप मिसिंग आउट के मिस ना हो जाए मुझसे राइट, उसके लिए आपने एक सो अगर टोटल सौ डॉलर लगाना चाहते हो तो दस डॉलर आप पच्चीस सेंट से थोड़ा नीचे लगा दो, तो आपको पच्चीस सेंट से नीचे मिल भी जाएगा कोई। अगर आप नजर इस पर रखो तो देखो ये लास्ट टाइम भी ये छब्बीस सेंट तक आया, तैंतीस तक गया, फिर इस तरह से इसमें ये कुछ चल रहा है। लेकिन मैंने आपने जो इसमें एंट्रीज बनानी है वो बीस सेंट के अराउंड या उससे नीचे बनानी है, और उस वक्त बनानी है जब मार्केट में एक बड़ा, अभी आपके पास बड़ा टाइम है, जून फर्स्ट तक का आपके पास टाइम है, जून फर्स्ट तक आपको बहुत ज़्यादा मौके ऐसे मिलेंगे जिसमें आप इस कॉइन में एक नीचे से एंट्री बना लो, ठीक है, और अठारह सतारह सेंट के करीब शायद आपको कोई मौका मिले तो आप उसमें एंट्री बनाओगे। तो फिर जब जून फर्स्ट तक जो है ना, मतलब जब एक लीगल हो जाएगी crypto की बाइंग एंड सेलिंग हांगकांग में और मोस्टली चाइना में भी crypto ट्रेडिंग वगैरह बहुत ज़्यादा उसका एक, एक पीक स्टार्ट होना स्टार्ट होगी, ठीक है, लीगल तौर पर, तो उस वक्त एक इस तरह के कॉइन्स में एक हाइप आपको मिलेगी, तो आप इसमें एक प्रॉफिट बना सकते हो। उम्मीद करता हूँ यार कि आपको लॉस ना हो मेरी वजह से, और मैंने पूरी कोशिश की आपको समझाने की कि किसी, किसी भी चीज़ की कितनी वर्थ होती है, पहले आपको ये अंडरस्टैंड करना पड़ता है, ठीक है। Bitcoin पे आते हैं। Bitcoin की प्राइस मुझे लगता है कि आज नाइट में ये पंप करेगा Bitcoin. Bitcoin बार बार एक अप एंड डाउन मूवमेंट इसमें हो रही है, लेकिन मैं, मुझे लगता है कि इसकी अपसाइड मूवमेंट एक आने वाली है, ठीक है, और Bitcoin ऊपर की तरफ ब्रेकआउट, ब्रेकआउट इसका हो सकता है। एग्जैक्ट तो मैं नहीं कह सकता, एक मैं और भी इंडिकेशन आपको दे देता हूँ। आज यूएस स्टॉक मार्केट जो है ना अभी तक पॉजिटिव में ही ओपन हुई है। यूएस स्टॉक मार्केट पाकिस्तानी टाइम सात बजे से पहले मैंने चेक की थी, यानी कल नाइट में जो क्लोज हुई थी वो थर्टी नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी पे हुई थी, ठीक है, उनतालीस सौ नब्बे पॉइंट्स पे हुई थी, और अभी ये तकरीबन उससे तेरह चौदह पॉइंट्स ऊपर है। और अगर ये बीस एक पॉइंट्स और ऊपर जाती है ना तो Bitcoin आपको एक अच्छा अच्छी अपसाइड मूव बनाएगा और Bitcoin में एक आपको स्टेबिलिटी मिल सकती है चौबीस हज़ार से ऊपर ऊपर, और Bitcoin चौबीस हज़ार चार सौ से ऊपर ऊपर आपको स्टेबल होता हुआ नजर आ सकता है, और मुझे लगता है कि एक मोमेंटम भी बना सकता है। अच्छा, ये क्यों बता रहा हूँ, उसकी वजह ये, उसकी वजह ये कि इसके बिहाफ पे आप अपनी एंट्री बना सकती हो किसी अच्छे आल्ट कॉइन में। अभी let's suppose कि मैं आपको एक आल्ट कॉइन रिकमेंड कर देता हूँ, dot coin. Dot coin seven point double two dollar पे है अभी। यहाँ पे अगर आप इसकी एक एंट्री बनाते हो तो आप इसको सेवन पॉइंट फोर्टी डॉलर पे तो सेल कर ही सकते हो, ठीक है, और सेवन पॉइंट फिफ्टी डॉलर पे भी सेल कर सकते हो, मतलब इतना इसमें एक बन जाएगा अपसाइड मूव। और फ्यूचर ट्रेड रिकमेंड नहीं कर रहा मैं, स्पॉट ट्रेड की अंडरस्टैंडिंग आपको बता रहा हूँ। अच्छा, एक बात बता दूँ कि मैटिक से दूर रहना है, मैटिक से थोड़ा सा दूर रहो, कुछ इशूज़ हैं अभी फिलहाल, मैटिक से दूर रहो। वन पॉइंट ट्वेंटी डॉलर, अब इसकी जो नेक्स्ट टारगेट है ना वन पॉइंट ट्वेंटी डॉलर पे आप अपनी नजरें रखो। जैसे ही वन पॉइंट ट्वेंटी डॉलर पे आए बाय करो, आपको easily one point thirty dollar पे सेल करने को मिलेगा। uh, मुझे लगता है कि Bitcoin नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में या फोर्टी एट आवर्स में आप देख सकते हो कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर का जो इसका एक, एक दोबारा से जो टारगेट है उसको दोबारा से ये टच कर सकते हैं, उस रेजिस्टेंस को ट्वेंटी फाइव डॉलर वाली को दोबारा से ये टेस्ट कर सकता है within next forty eight hours max. Twenty four hours में भी हो सकता है, नेक्स्ट ट्वेल्व आवर्स के अंदर भी ये चीज़ हो सकती है, लेकिन फोर्टी एट आवर्स में ये होना है लाजमी मुझे लगता है। अ, बाकी जी आर टी अगेन से पंप होकर तकरीबन यहाँ तक गया और मैंने इसकी एंट्री जो है ना, अपनी एंट्री मेरी थी इस पर एंट्री ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन सिक्सटी पे थी और मैंने इसको फिर क्लोज कर दिया। तकरीबन मैंने zero point sixteen ten dollar profit में मैंने इसको क्लोज किया और मैंने इसको क्लोज कर दिया टेन डॉलर प्रॉफिट में। दोबारा से इसमें आप एंट्री अगर बनाना चाहते हो तो वैसे मैंने आपको एंट्री जो प्राइस दी थी ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन फिफ्टी बताई थी, तो जी आर टी में अगर for example G R T zero point सिक्सटीन या ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन नाइन्टी तक आए ना तो इसमें आप एक एंट्री बना सकते हो आप। और सेल का जो सेलिंग टारगेट जो आपका होगा उसके बाद वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवनटीन सेंट पे होगा, ठीक है। यानी सिक्सटीन सेंट से थोड़ा नीचे बाय करो और सेवनटीन सेंट पे सेल कर दो। एक सेंट की ट्रेड इतने छोटे वैल्यू वाले कॉइन पे बहुत बड़ी ट्रेड होती है। बाकी एक बात खास बात आपको बता दूं कि नेक्स्ट वीडियो में अगर इस वीडियो पे पचास लाइक आ जाते हैं ना तो नेक्स्ट मैं आपको एक कॉइन बताऊंगा जो वन सेंट से भी कम वैल्यू का है, वन सेंट से भी कम वैल्यू का है, Chinese coin है और वो टेन एक्स तक भी जा सकता है, ट्वेंटी एक्स तक भी जा सकता है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको उस कॉइन का बिल्कुल शॉर्ट सी वीडियो में बना बताऊंगा। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गया, माजरत, थोड़ा सा समझाने में इस वीडियो में आपको एक बेस बनाने में समझाने में थोड़ी मुश्किल हुई है, तो आगे की वीडियोस थोड़ी शॉर्ट रखूंगा और कोशिश करूंगा कि चार पाँच मिनट की वीडियो में वो एक कॉइन आपको समझा दूं कि मैं किस तरीके से कॉइन देख के आपको बताता हूँ, किस तरह से रिसर्च करता हूँ, ठीक है। इस तरह के मेरे रिसर्च के पैरामीटर्स होते हैं, कुछ डिफरेंट चीज़ें भी और होती हैं, आप भी इन चीज़ों को इंक्लूड कर सकते हो अपनी रिसर्च में, प्लस मजीद भी मेजर्स आप रख सकते हो किसी भी कॉइन को जज करने में, तो आपको उसमें एक बेहतरी मिल सकती है। फिर लाइक कर दें, नीचे कमेंट कर दें, फीडबैक दे दें अच्छा सा अगर आपने पूरी वीडियो देखी है। और टेलीग्राम पे मैं एक्टिव रहूँगा, कुछ ना कुछ आपको मजीद भी कोई अपडेट हुई Bitcoin के हवाले से, एग्जिट करना हुआ, किसी कॉइन में जाना हुआ, एंटर होना हुआ तो मैं आपको बता दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।